Welcome to Info6. आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा iBall power bank के अनबॉक्सिंग। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे हाथ में जो ये पैकेट है इसके अंदर एक power bank है 20,000 mAh का। तो बॉक्स को ओपन करके मैं आपको दिखाऊंगा ये power bank कैसे दिखता है एंड ये भी बताऊंगा इसके अंदर क्या स्पेसिफिकेशन है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें डुअल यूएसबी पोर्ट है, तो एक साथ आप दो फ़ोन को चार्ज दे सकते हो। एंड इस power bank को चार्ज करने के लिए आप यूएसबी सी टाइप जो पोर्ट है उससे भी चार्ज कर सकते हो एंड नॉर्मल जो माइक्रो यूएसबी पोर्ट है 2.0 उससे भी आप चार्ज कर सकते हो। तो यहाँ पे बॉक्स से मैंने इस power bank को ओपन कर लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हो iBall का लोगो है एंड यहाँ पे चारों लाइट है, मतलब ये जो लाइट है ये इंडिकेट करेगा इस power bank में कितना परसेंटेज चार्ज है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक यूएसबी केबल भी मिला है। ये जो केबल है इससे आप power bank को चार्ज कर सकते हो एंड फ़ोन को भी चार्ज कर सकते हो। ये जो power bank है ये दोनों कलर में अवेलेबल है, एक है ब्लैक एंड दूसरा है वाइट। तो मेरे पास ये जो power bank है ये वाइट है। तो इसका अगर आप ख़रीदना चाहते हो तो लिंक मैं इस वीडियो के नीचे दे दूँगा, आप वहाँ पे जाके ख़रीद सकते हो। तो इस power bank के साथ एम आई power bank का कंपैरिजन वीडियो आपको मैं बना के दूंगा, तो अगर वो भी वीडियो आप देखना चाहते हो तो आप इस चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जल्दी वो नया वीडियो आने वाला है। तो इस power bank का जो डिज़ाइन है वो आप देख सकते हो, डिज़ाइन के मामले में ये काफ़ी अच्छा है। एंड यहाँ पे देख सकते हो आप पावर स्विच, तो इसको आप प्रेस करके देख सकते हो इस power bank में कितना चार्ज है। एंड इस power bank का सामने की तरफ आप देख सकते हो डिज़ाइन, तो ऊपर की तरफ ये दो यूएसबी पोर्ट एंड इस power bank को चार्ज करने के लिए एक माइक्रो यूएसबी पोर्ट, साथ में एक यूएसबी सी टाइप पोर्ट, क्योंकि अभी जो नया फ़ोन मार्केट में आता है वो यूएसबी सी टाइप होता है, मतलब उस फ़ोन के साथ जो चार्जर मिलता है यूएसबी सी टाइप चार्जर, तो उस चार्जर से भी आप इस power bank को इजीली चार्ज दे सकते हो। तो डिज़ाइन आपने देख लिया, सामने की तरफ लुक कैसा है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा साइड का लुक। तो इस power bank bike budget friendly power bank है एंड इसका प्राइस भी बहुत ही कम है। दूसरे जो 20,000 mAh का power bank होता है उसके कंपैरिजन में बहुत ही कम है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे चारों लाइट इंडिकेट कर रहा है ये power bank फुल चार्ज है। अगर आप इस power bank के बारे में और भी कुछ जानना चाहते हो तो इस वीडियो के नीचे कमेंट पे बताइए। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। इस तरह का और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारा चैनल Info6 को सब्सक्राइब कीजिए एंड इस वीडियो को ज़रूर लाइक एंड शेयर कीजिए।